हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करूंगा सब एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में किसानों का कर्ज माफी के बाद अब योगी सरकार भी उत्तर प्रदेश के अंदर किसानों का कर्ज माफ कर सकती है। जी हां दोस्तों, लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं तो चुनाव में देखो ऐसे बड़े बड़े दाव खेले जाएंगे, बड़े बड़ी घोषणा की जाएगी। तो दोस्तों किस तरीके से कर्जा माफ होगा, उत्तर प्रदेश में कब होगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। मगर उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। सब्सक्राइबर के बगल में जो बेल का आइकन है उसको भी जरूर दबा दे, ताकि हम कोई भी सरकारी योजना संबंधित वीडियो या फिर कोई भी सरकारी संबंधित लेटेस्ट न्यूज आएगी तो वो अपने आप आपके पास पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आपको जो न्यूज बता रहे हैं ये 19 जनवरी को आज तक चैनल पर बताई गई है और हम आपको जो बता रहे हैं स्क्रीन रिकॉर्ड करके ये भी आज तक की खबर पर बता रहे हैं। लोकसभा चुनाव 2019 से पहले उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार भी एक बड़ा फैसला ले सकती है। सूत्रों के मुताबिक सीएम योगी आदित्यनाथ एक बार फिर से किसानों का कर्जा माफ करने की तैयारी में है। उत्तर प्रदेश सरकार जिला स्तर पर इसके लिए सर्वे कर रही है। जी हां दोस्तों, अब किसानों का सर्वे स्टार्ट हो चुका है कि भाई कितने किसानों ने कर्ज लेकर रखा है। इस सर्वे का मकसद उन किसानों की पहचान करना है जो पिछली बार कर्ज माफी का लाभ नहीं उठा पाए थे। बाद में उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी सरकार ने किसानों को कर्ज माफ करने का वादा किया था। चुनाव जीतने के बाद बीजेपी सरकार ने किसानों का कर्जा माफ किया भी था। तो दोस्तों ये उन किसानों की लिस्ट बनाने जा रहे हैं, उन किसानों का सर्वे कर रहे हैं जिन लोगों को पहले कर्ज माफी का लाभ नहीं मिल सका। जहां तक है दोस्तों, ये जो पहले लाभ ले चुके शायद उन लोगों के लिए ये नहीं है, लेकिन जिन लोगों को लाभ नहीं मिला उन लोगों के लिए दोस्तों ये सर्वे तैयार किए जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक कई किसानों को आंशिक कर्ज माफी मिल पाई थी। कई किसान तकनीकी गड़बड़ियों की वजह से कर्ज माफी का लाभ नहीं उठा पाए थे। योगी सरकार इस सर्वे के द्वारा ऐसे किसानों की पहचान करने की कोशिश कर रही है। अगर योगी सरकार इस कदम को अमली जामा पहनाती है, यानी कि इस कदम को अगर वो अंजाम देती है, तो लोकसभा चुनाव से पहले किसानों को लुभाने की कोशिश में इसे कड़ी कवायद के तौर पर देखा जाएगा। जी हां दोस्तों, अगर ये कर्ज माफी अगर साबित हो जाती है कि भाई वास्तव में उत्तर प्रदेश के किसानों का कर्ज माफ होगा, तो दोस्तों जो लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं उसमें कुछ ही अपना रोल दिखा सकते हैं। बता दें कि 2017 में सरकार बनते ही योगी कैबिनेट ने सीमांत किसानों का एक लाख तक का कर्ज माफ करने का फैसला लिया था। राजस्थान सरकार ने इसके लिए बत्तीस हजार करोड़ रुपए के बजट की घोषणा की थी। किसानों की कर्ज माफी एक बार फिर से चर्चा में है, तब आई जब पिछले साल दिसंबर में मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनी। कांग्रेस ने इन तीनों राज्यों में चुनाव के दौरान किसानों की कर्ज माफी का वादा किया था। वादे के मुताबिक तीनों राज्यों की कांग्रेस सरकारों ने सरकार बनाते ही पहले काम के रूप में किसानों की कर्ज माफी की घोषणा कर दी। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने इसे कांग्रेस की प्रोफॉर्मर छवि के रूप में पेश किया। जी हां दोस्तों, जैसी कांग्रेस की सरकार सत्ता में आ गई, इन्होंने 10 दिन के अंदर अंदर अपना कर्ज माफी की घोषणा कर दी। किसानों की कर्ज माफी के बाद राहुल ने कहा है कि उन्होंने जो कहा वो कर दिखाया। राहुल ने कहा है कि भाई अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी किसानों का कर्जा माफ करना चाहिए। राहुल ने यह कह बीजेपी पर दबाव बढ़ा दिया है। अगर मोदी कर्ज माफ नहीं करते हैं तो वे 2019 में सत्ता में आने के बाद किसानों को कर्ज माफी की सौगात देंगे। राहुल ने कहा था कि मोदी जब तक देश के किसानों का कर्जा माफ नहीं करेंगे तब तक हम उन पर इतना दबाव डालेंगे कि उन्हें सोने नहीं देंगे और कर्ज माफ करवा कर ही रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, हम लोकसभा चुनाव से पहले ये घोषणा उत्तर प्रदेश में कर सकते हैं, क्योंकि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी इनके ऊपर दबाव बना रखा है, क्योंकि उन्होंने तीनों स्टेटों में जैसे ही उन्होंने अपने चुनाव जीता उसके बाद तीनों स्टेटों में किसानों के कर्ज माफी की घोषणा कर दी है। लेकिन दोस्तों अभी कोई डेट फिक्स नहीं है कि भाई कौन सी डेट को ये घोषणा करेंगे, अभी बस मात्र एक खबर आई है। तो दोस्तों हमने आपको खबर के अकॉर्डिंग बता दिया कि भाई कब उत्तर प्रदेश में कर्ज माफी की जो तैयारी चल रही है। तो दोस्तों इस तरह की वीडियो पाने के लिए वीडियो के साथ बने रहे। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ ना कुछ तो नया सीखने को मिला ही होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे और अपने सभी संबंधित रिश्तेदारों फ्रेंड्स को इस वीडियो को शेयर कर दे। और मेरे नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय भारत।